नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल CIVILBOY में। आज हम बिहार पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम पर बात करेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं।
वैसे भाई लोग जो अभी तक इस फैमिली का सदस्य नहीं बने हैं वो वीडियो के नीचे रेड कलर में लिखे सब्सक्राइब बटन को दबाकर फैमिली का मेंबर बन जाएं। इसका एकमात्र कारण यह है कि आगे मैं जब भी प्रिपरेशन से संबंधित वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास वो तभी पहुंचेगा जब आप ये रेड कलर के बटन दबाएंगे। जब आप रेड कलर के बटन को दबाते हैं तो आपके सामने ब्लैक कलर का कुछ इस तरह का दिखाई देगा और बगल में एक घंटी भी दिखाई देगा। इस घंटी को दबाना होता है। जब आप इस घंटी को दबाएंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा और प्रिपरेशन से संबंधित वीडियोस आप तक तभी पहुंच पाएगी जब आप ये कार्य पूरा कर लें। और मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल फ्री है। ऐसा करने के लिए आपको एक भी रुपया पे नहीं करना पड़ेगा, तो बिल्कुल घबराइए नहीं। इस कार्य को करने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो आइए
इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगे कि ये चैनल आपके काम का है तो ही सब्सक्राइब करें और इस चीज़ को जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। जिन लोगों ने इस वर्ष मैट्रिक और इंटर की परीक्षा दिया है उन्हें इस फॉर्म का बेसब्री से इंतज़ार था। तो दोस्तों, आपके इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई और अब आप इस फॉर्म को भरें और बस तैयारी में लग जाएं। तो चलिए हम इस वीडियो में इस परीक्षा से संबंधित कुछ जानकारियाँ प्राप्त कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि ये एंट्रेंस एग्ज़ाम BCEC द्वारा प्रत्येक वर्ष लिया जाता है। इस बोर्ड का काम फॉर्म भरवा के एग्ज़ाम लेना और जो विद्यार्थी एग्ज़ाम में पास हो जाते हैं उन्हें बिहार के सरकारी और गैर सरकारी यानी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजों में काउंसलिंग करा के एडमिशन प्रक्रिया को प्रोवाइड करा दिया जाता है। यदि आप ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं तो BCEC के बोर्ड में आपका काउंसलिंग किया जाएगा, जो IS भवन पटना हवाई अड्डा के नज़दीक है। काउंसलिंग में जो कॉलेज और ब्रांच आप लेना चाहेंगे उस कॉलेज में BCEC द्वारा दिए गए डेट के अनुसार आप एडमिशन जाकर करा सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि यह यानी PE यानी पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग इंटरमीडिएट के इक्विवेलेंट है, यानी इंटरमीडिएट के बराबर का ही इसका वैल्यू है। और एक ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अगर आपका रिजल्ट फर्स्ट स्टेज में नहीं हो पाता है तो गुस्से में आकर अपना मेन एडमिट कार्ड को फाड़ मत देना। मेन एडमिट कार्ड कहने का मेरा मतलब यह है कि जब आप एग्ज़ाम देते हैं तो एडमिट कार्ड पर इन्विजिलेटर का सिग्नेचर होता है, वही एडमिट कार्ड आपका मेन एडमिट कार्ड है। फर्स्ट स्टेज में रिजल्ट नहीं होने के बाद मैं इसे फाड़ने के लिए इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि BCEC board सभी कॉलेजों में सीट नहीं भरने के कारण सेकेंड काउंसलिंग करवाती है, तो आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम फ़ी के बारे में। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको सात सौ पचास रुपये पे करना पड़ेगा यदि आप जनरल, BC या EBC category से बिलोंग करते हैं तो। और अगर आप SC, ST
या डीक्यू श्रेणी में आते हैं तो आपको चार सौ अस्सी रुपये पे करना पड़ेगा। ये जो मैं अभी एग्ज़ाम फ़ी के बारे में चर्चा कर रहा था वो पीई यानी पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग वालों के लिए था। बीसीसी बोर्ड बिहार में सभी टेक्निकल कॉलेजों में एडमिशन कराती है, जैसे कि पीई यानी पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग, पीपीई यानी पार्ट टाइम चार वर्षीय पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग, पीएम यानी पैरामेडिकल। ये फॉर्म केवल इंटरमीडिएट वाले ही भर सकते हैं, और पीएमडी पैरामेडिकल डेंटल।
पीएमडी को मैट्रिक वाले या अगर आप चाहें तो इंटर वाले भी इसे भर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण एग्ज़ाम आईटीआई जो कि बीसीसी अलग से निकालती है, अगर आप इसे इसे भी भरना चाहते हैं तो आपको लगभग 10 दिनों तक और इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि पी जनरल बीसी और ईबीसी वालों के लिए सात सौ पचास रुपये, एस सी एस टी और डी क्यू के लिए चार सौ अस्सी रुपये पे करना पड़ेगा। और अगर आप ये इनमें से किसी दो कोर्सों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जनरल बीसी और ईबीसी के लिए साढ़े आठ सौ रुपये एवं एस सी एस टी और डी क्यू के लिए पाँच सौ तीस रुपये पे करना पड़ेगा। और अगर आप तीन कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जनरल बीसी और ईबीसी के लिए साढ़े नौ सौ, एस सी एस टी और डी क्यू के लिए छः सौ तीस रुपये पे करना पड़ेगा। और अगर आप सभी कोर्सों यानी चारों कोर्सों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो बी सी ई बी सी के लिए ग्यारह सौ पचास रुपये, एस सी एस टी और डी क्यू के लिए साढ़े सॉरी सात सौ तीस रुपये पे करना पड़ेगा। और दोस्तों, अगर आपको इस एंट्रेंस एग्ज़ाम से संबंधित कोई भी समस्या आती है, जैसे कि फॉर्म अप्लाई कैसे करें या अपने से फॉर्म कैसे भरें या काउंसलिंग से संबंधित कुछ भी पूछना हो, जैसे कि कॉलेज कौन सा सेलेक्ट करें, कौन सा ब्रांच लिया जाए, तो आप अपनी समस्या को हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आप मेरी माने तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो, क्योंकि मैं इस एंट्रेंस एग्ज़ाम से संबंधित आपकी कोई भी समस्याओं का समाधान कर सकता हूं। और इस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन से संबंधित फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का कलेक्शन भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो आपकी मर्जी, सब्सक्राइब करो या सभी चैनल की तरह इसे भी जाने दो। और मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना तो भूल ही गया, पीएम और पीएमडी का एग्ज़ाम बारह पाँच दो हज़ार अठारह को और पीई पीपीई का तेरह पाँच दो हज़ार अठारह को होगा। तो आपके पास कुल मिलाकर अभी तक लगभग दो महीने हैं और इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए मैं समझता हूँ कि एक महीना बहुत ज़्यादा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो नीचे काले अंगूठे के निशान को दबाकर नीला कर दें और अपने वैसे दोस्तों के पास ये वीडियो भेजिए जो इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं।